So guys hello and welcome to another lecture of rotational dynamics. तो इस लेक्चर में अपन देखने वाले हैं moment of inertia of a cube fractal. तो क्यूब फ्रैक्टल क्या होता है वो आपको मैं एक्सप्लेन करता हूँ थोड़ी देर में। और अभी तक अपन ने क्या देखा, ट्रायंगल फ्रैक्टल अपन देख चुके हैं और स्क्वायर फ्रैक्टल अपन देख चुके हैं। तो अब बात करते हैं थ्री डी में और एक क्यूब फ्रैक्टल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालते हैं एक एक्सिस के अबाउट, जो अभी अपन डिफाइन करते हैं, राइट। तो आपको लैंग्वेज बता देता हूँ मैं क्वेश्चन की क्या है। So suppose you have a cube of length L, L length का अपने पास एक क्यूब है। You cut the cube into 27 cubes, right? तो 27 इक्वल क्यूब्स में कट कर रहे हैं अपन एल वाले क्यूब को, right? And then we remove the middle cube. तो टोटल 27 क्यूब्स है, उसमें से एक क्यूब होगा मिडल में, मतलब इस क्यूब के जस्ट पीछे वाला जो क्यूब है, ये जो क्यूब दिख रहा है आपको फ्रंट में, इसके जस्ट पीछे वाला जो क्यूब है उसको अपन रिमूव कर रहे हैं, तो अपने पास में 26 क्यूब्स बचेंगे, right? And then we need to repeat this process for each of the subsequent 26 cubes and so on, ठीक है। If the total mass of the resultant fractal is m, तो ऐसा करने से जितना भी अपना फ्रैक्टल आता है उसका टोटल मास कितना है, स्मॉल एम है। Then determine the moment of inertia of the resultant fractal about an axis through its center of mass which is perpendicular to a face of the original cube. ठीक है, तो एक्सिस अपनी जिस एक्सिस के अबाउट एक क्यूब का moment of inertia M L square by six आया था, passing through the center of mass, and this axis is perpendicular to the two faces of cube, right? तो इस एक्सिस के अबाउट इस क्यूब फ्रैक्टल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करना है। तो सिंपल सी बात है, इसको अपन कंसेप्ट ऑफ स्केलिंग से करेंगे। तो स्केलिंग का कंसेप्ट क्या है वो अपन अच्छे से देख चुके हैं। तो बात करते हैं उसके डायरेक्ट एप्लीकेशन की। तो मैंने बोला अपनी जो एक्सिस है वो ये है, तो ये क्रॉस मैंने बनाया, दिस शोज कि अपनी एक्सिस प्लेन के अंदर जा रही है। So this is our axis, ठीक है। अब स्केलिंग करेंगे अपन, राइट। तो एक काम करते हैं अपन, मोमेंट ऑफ इनर्शिया एक क्यूब फ्रैक्टल का आई एल है, let's denote it by I L. तो अपन बात करते हैं एक क्यूब फ्रैक्टल की जिसका मास कितना है, कैपिटल एम है, लेकिन उसकी साइड लेंथ कितनी है, थ्री एल। मतलब अब की बार मैं जो क्यूब फ्रैक्टल ले रहा हूँ उसकी साइड लेंथ कितनी है, थ्री टाइम्स एल है। और इस एक्सिस के अबाउट इस थ्री एल वाले क्यूब का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा that is going to be I three L. Now first of all what is the relation between I three L and I L? तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो होता है I L dash that is proportional to M L dash square. Now mass of a cube जो है, क्यूब का जो मास है वो किस तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड है, राइट। तो आपको ऐसे नहीं करना है कि mass is distributed in the volume, तो mass is proportional to L cube. Yes, mass is proportional to L cube, लेकिन आपको एक चीज दिख रही होगी मास किस तरह से वेरी कर रहा है और लेंथ और मा, मास जो है वो लेंथ के अकॉर्डिंग वेरी नहीं करेगा। जैसे आपको दिखाता हूँ, क्यूब फ्रैक्टल है तो 27 क्यूब्स टोटल है, बीच वाला क्यूब रिमूव किया तो अपने पास 26 फ्रैक्टल्स बचेंगे।
ठीक है, 26 फ्रैक्टल्स बचेंगे अपने पास, जिसमें से हर एक का मास कितना होगा, स्मॉल एम होगा, और हर एक की साइड लेंथ कितनी होगी, एल होगी। तो बड़ा वाला जो फ्रैक्टल है जिसकी साइड लेंथ थ्री एल है उसका मास कितना होगा, 26 एम, राइट। तो this should be equal to mass हो गया 26 टाइम्स और L square L dash square के प्रोपोर्शनल तो है ही, और लेंथ हो चुकी है 3 times, right. So this is I L into 26 into nine which is equal to 234। तो अपने पास पहली इक्वेशन आ चुकी है I three L is equal to 234 times the moment of inertia of the normal cube fractal whose mass is m and length is L. ठीक है, तो बीच वाला क्यूब अपन ने रिमूव किया तो 26 फ्रैक्टल्स अपने पास बच चुके हैं। ठीक है, एक फ्रैक्टल का मास स्मॉल एम है तो 26 फ्रैक्टल्स का मास कितना है, 26 एम है। ठीक है, मास को 26 टाइम्स किया और लेंथ को 3 टाइम्स कर दिया, and moment of inertia is proportional to M L square. Mass को 26 टाइम्स किया, लेंथ को 3 टाइम्स किया, तो 26 इंटू थ्री स्क्वायर, ये क्या आ जाएगा, ये वो फैक्टर आ जाएगा जिससे इस वाले फ्रैक्टल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया बढ़ चुका है as compare to the old fractal. So this is the first equation. Step 2 में मैंने आपको क्या बताया, अपन को एक्सिस वगैरह शिफ्ट करनी है। तो अब अपन क्या कर सकते हैं, I three L को किस तरह से लिख सकते हैं अपन, राइट। I three L जो है, this cube fractal is composed of what, some कुछ पार्ट से बना होता है, हर फ्रैक्टल कुछ पार्ट से बना होता है, ये अपन मल्टीपल टाइम्स देख चुके हैं। तो यहाँ से जो एक्सिस पास कर रही है, है ना, तो दो क्यूब फ्रैक्टल जो होंगे वो इसी एक्सिस पे लाया करेंगे। ठीक है, थोड़ा सा आपको थ्री डी में इमेजिनेशन चाहिए, ज़्यादा भी नहीं, थोड़ा सा बिल्कुल। तो इसी एक्सिस के अलोंग दो छोटे वाले क्यूब फ्रैक्टल्स लाया करते हैं। तो 2 times the moment of inertia of a cube fractal whose side length is L, mass is M. अब बात करें अपन तो इस एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया, तो ये भी क्यूब फ्रैक्टल ही होगा। ठीक है, इस एक्सिस से कितने क्यूब फ्रैक्टल पास कर रहे हैं बताओ, 3 क्यूब फ्रैक्टल इस एक्सिस से पास करें। सिमिलरली इस वाले एक्सिस से कितने क्यूब फ्रैक्टल पास कर रहे हैं अपने पास में, 3 क्यूब फ्रैक्टल पास कर रहे हैं। इस वाले एक्सिस से भी 3 क्यूब फ्रैक्टल पास कर रहे हैं और इस वाले एक्सिस से भी 3 फ्रैक्टल्स पास कर रहे हैं। तो टोटल 4 एक्सिस से तीन तीन फ्रैक्टल्स पास कर रहे हैं, तो टोटल 12 फ्रैक्टल्स हो चुके हैं। So we have 12 cube fractals and अपन बोलते हैं कि इनकी जो एक्सिस है वो पैरेलल है ओरिजिनल एक्सिस के और कितने डिस्टेंस पे सिचुएटेड है, at a distance of L. So this is situated at a distance of L, क्योंकि थ्री एल में से देखोगे आप तो ये चीज़ कितनी है, एल है, ये चीज़ एल है और ये चीज़ एल है, तो ये L by two plus L by two कितना हो चुका है, एल। अब प्लस अपने पास कौन कौन से क्यूब्स बच रहे हैं, तो ग्रीन पेन से आपको मैं दिखाता हूँ, ये क्यूब बच रहे हैं, ठीक है अपने पास। तो इस ग्रीन वाले एक्सिस से पास कितने हो रहे हैं फ्रैक्टल्स, 3, इस वाली से भी 3, इस वाली से भी 3 फ्रैक्टल्स और इस वाले से भी 3 फ्रैक्टल्स। तो 12 फ्रैक्टल्स हरे वाले, 12 फ्रैक्टल्स नीले वाले और 2 फ्रैक्टल्स ब्लैक वाले। तो 12 प्लस 12, 24 प्लस 2, 26। तो टोटल 26 फ्रैक्टल्स होंगे थ्री एल वाले क्यूब फ्रैक्टल में, ठीक है। हर एक छोटे वाले फ्रैक्टल का मास एम है और साइड लेंथ है L, that is the dimension, ठीक है। तो अपन लिख सकते हैं 12 times moment of inertia of an, uh, about an axis which is parallel to the original axis at a distance of what. तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस बताओ, तो ये डिस्टेंस कितना होगा, ये देखने वाली बात है। So this is L by root two, this is L by root two. तो एल बाई रूट टू का डबल कितना हो गया, root two times L. So this is root two times L. So this is equation number two. अब बात करते हैं आई पैरेलल टू एल। तो एक क्यूब फ्रैक्टल जो है उसका moment of inertia centre of mass वाले एक्सिस के अबाउट कितना है, I L. तो पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगाएंगे, I C O M plus M D square. तो इन दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना है, एल है, तो plus M times L square, क्योंकि ओरिजिनल फ्रैक्टल का मास कितना है एम, इसका कितना है ट्वेंटी सिक्स टाइम्स एम। तो थ्री एल लेंथ वाले फ्रैक्टल का मास ट्वेंटी सिक्स टाइम्स एम है, अगर ओरिजिनल फ्रैक्टल का मास एम है और लेंथ एल है तो, right. Similarly I parallel to root two L करेंगे तो ये कितना आएगा, तो मेरे को क्या करना है, मेरे को राइट इस वाले एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया अपन को पता है, इस वाले एक्सिस के अबाउट निकालना है। तो I is equal to I C O M plus M times this का square. So I C O M is again I L plus what, ठीक है, कितना होगा इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया, इस डिस्टेंस का square. So that is what, कितना हो जाएगा ये M times root two L का स्क्वायर। तो दिस इज इक्वेशन नंबर, तो कितनी इक्वेशंस बन गई अपने पास में। अब इस चीज़ को उठा के यहाँ डालो आप, इस चीज़ को उठा के यहाँ डालो और इस चीज़ को उठा के यहाँ डालेंगे तो two, two thirty four times I L, right. So this is equal to what, two times I L plus twelve times I parallel L, है ना। तो this is twelve times I L plus twelve M L square. Similarly इसको भी ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व टाइम्स आई एल आएगा अपने पास and plus this becomes two, so two into twelve that is twenty four times M L square. Very simple equation. तो टू थर्टी फोर माइनस, तो ये चीज़ कितनी हो चुकी है टोटल ट्वेंटी सिक्स। अब ये चीज़ जो है this is twenty six multiplied by nine, दोनों में से ट्वेंटी सिक्स को कॉमन लेंगे तो बचेगा ट्वेंटी सिक्स मल्टीप्लाइड बाय ब्रैकेट में बचेगा nine minus one that is eight, I L remains as it is, ठीक है, राइट। इसको लिया था तो इस तरफ कितना एम एल स्क्वायर बच रहा है अपने पास में, तो twelve and twenty four that is what thirty six M L square. तो एट से कैंसिल करेंगे तो फोर टू ज़ा एट एंड फोर नाइन ज़ा thirty six. So moment of inertia जो है अपने क्यूब फ्रैक्टल का that is going to be nine M L square by twenty six का डबल हो गया है fifty two. So this is the moment of inertia. तो पैरेलल एक्सिस थ्योरम कैसी लगाई अपन ने, तो I is equal to I C O M plus M D square, D is equal to root two L. यहाँ पे लगाई पैरेलल एक्सिस थ्योरम, तो I is equal to I C O M plus M times D square, D की वैल्यू यहाँ पे कितनी है, एल है। इस एक्सिस से पास करने वाले तीन क्यूब, इससे तीन, इससे तीन, इससे तीन, चार एक्सिस है, हर एक्सिस से तीन क्यूब, तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। सिमिलरली ग्रीन वाले के लिए करेंगे और अपना क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है। तो क्वेश्चन इस तरह से सॉल्व हुआ है, देखो ये है प्योर फिजिक्स, ठीक है, बिल्कुल भी मैथमेटिक्स नहीं है। And this is one of my favourite questions that is cube fractal. जो सॉल्व करते हैं ना अपन पजल, वो ही है। आपको बेसिक फॉर्मूला क्या रख-, याद रखना है कि moment of inertia of anything is proportional to M L square.
मास कैसे चेंज हो रहा है ये आपको देखना पड़ेगा, लेंथ कैसे चेंज हो रही है ये आपको देखना पड़ेगा, right. So with that said let's conclude this lecture. तो मिलता हूँ आपसे अगले लेक्चर्स में। So till then have wonderful day ahead, uh, and keep learning and stay motivated, ठीक है। तो मिलते हैं अपन अगले लेक्चर्स में, ठीक है, थैंक यू।